दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग Samdibahu samkon tribhuj ka kshetrafal ज्ञात करना सीखेंगे। दोस्त, हम लोग जानेंगे कि Samdibahu samkon tribhuj क्या होता है। Samdibahu samkon tribhuj का यदि कर्ण दिया हुआ रहे तो उसका क्षेत्रफल हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे। Samdibahu samkon tribhuj, देखिए यहाँ पे आपको इसमें तीन चीज़ दिख रहा होगा, एक समद्विबाहु, यहाँ पे समकोण और एक त्रिभुज। तो देखिए Samdibahu samkon tribhuj में हम लोग सबसे पहले त्रिभुज को जानते हैं कि त्रिभुज क्या होता है। तीन रेखाखंडों से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। देखिए यहाँ पे आपको एक त्रिभुज दिख रहा होगा, यानी तीन रेखाखंड से घिरी हुई बंद आकृति को क्या कहते हैं, त्रिभुज कहते हैं। अगला है कि Samdibahu tribhuj, यानी समद्विबाहु क्या होता है, तो जिस त्रिभुज की कोई दो भुजाएँ बराबर हो उसे Samdibahu tribhuj कहते हैं। यानी कि कोई भी Samdibahu tribhuj तब होगा जब उसका दो भुजा आपस में बराबर हो जाए। यानी यहाँ पे ए बी और ए सी क्या है, आपस में बराबर है, और इसकी तीसरी भुजा बी है जो अलग है, ठीक है। यानी जिस त्रिभुज की कोई दो भुजा, जो दो भुजाएँ हैं जो आपस में क्या हो जाए, बराबर हो जाए, तो उसको हम लोग Samdibahu tribhuj कहते हैं। अब एक बच गया कि समकोण क्या होता है। देखिए समकोण का मतलब होता है जिस कोण का माप 90 डिग्री के बराबर हो जाए उसको तो हम लोग समकोण बोलते हैं। समकोण त्रिभुज यानी राइट एंगल ट्रायंगल, जिस त्रिभुज का एक कोण 90 डिग्री हो उसे समकोण त्रिभुज कहते हैं। यानी यहाँ पे एक त्रिभुज बना हुआ है जिसका एक कोण यानी कोण बी है जो 90 डिग्री है। समकोण त्रिभुज में समकोण के सामने वाली भुजा को कर्ण कहते हैं। यानी ये समकोण बन रहा है, ये इसके सामने जो भुजा होगा उसको हम लोग कर्ण बोल देते हैं, और ये जो नीचे वाला है इसको आधार बोलेंगे, और यहाँ पे ए बी है जो लंब हो जाएगा, ठीक है। समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है। अब हम लोग Samdibahu samkon tribhuj को पढ़ेंगे कि Samdibahu samkon tribhuj क्या होता है। अब आ गया Samdibahu samkon tribhuj. तो देखिए यही तो हम लोग को पढ़ना था, जिस त्रिभुज की कोई दो भुजा आपस में बराबर हो। देखिए जिस त्रिभुज का कोई दो भुजा आपस में बराबर हो, यानी कि दो भुजा यदि आपस में बराबर हो जाएगा तो ये त्रिभुज हो जाएगा समद्विबाहु, तथा उन दोनों के भुजाओं के बीच का कोण 90 डिग्री हो। अब देखिए ये दोनों भुजा बराबर है, ए बी और यहाँ पे बी सी बराबर है, ये दोनों बीच का कोण है जो 90 डिग्री है, तो उसे क्या चीज़ बोलेंगे, Samdibahu samkon tribhuj कहते हैं, ठीक है। यानी कि Samdibahu samkon tribhuj किसे कहते हैं, तो जिस त्रिभुज की कोई दो भुजा आपस में बराबर हो तथा उन दोनों भुजाओं के बीच का कोण 90 डिग्री हो तो उसे Samdibahu samkon tribhuj कहते हैं। यहाँ पे ए बी सी एक त्रिभुज है जिसका भुजा ए बी और बी सी बराबर है, और यहाँ पे ए बी और बी सी के बीच का कोण 90 डिग्री है, तो ये जो ए बी सी एक त्रिभुज है ये Samdibahu samkon tribhuj है।
Samdibahu samkon tribhuj के लंब और आधार बराबर होते हैं, यानी यहाँ पे इसको लंब मानेंगे, ए बी लंब है और बी सी आधार है, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। यानी Samdibahu samkon tribhuj के लंब और आधार बराबर होते हैं। Samdibahu samkon tribhuj ka kshetrafal बराबर, यदि Samdibahu samkon tribhuj का भुजा बराबर भुजा की लंबाई दिया हुआ रहे तो Samdibahu samkon tribhuj ka kshetrafal बराबर होता है एक बटा दो गुने, देखिए एक बटा त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई, तो यहाँ पे बराबर भुजा, तो यानी दोनों भुजा एक ही है, तो यानी बराबर भुजा का स्क्वायर। यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि बराबर भुजा का स्क्वायर, ठीक है। तो यानी यहाँ पे ए बी और बी सी बराबर है, तो इसका दोनों में से किसी एक का स्क्वायर कर देंगे। अगला पॉइंट है, यानी ये, ये फॉर्मूला कब लगेगा, जब Samdibahu samkon tribhuj के लंब और आधार में से किसी कोई भी एक दिया हुआ रहेगा। तो, तो देखिए लंब या दिया हुआ रहे चाहे आधार दिया हुआ रहे, यानी इसको हम भुजा मान लेते हैं, तो ये, ये दोनों क्या हो जाएगा, दोनों आपस में बराबर हो जाएगा, और ये भुजा होगा तो यानी बराबर भुजा के स्क्वायर, यानी एक बटा दो गुने बराबर भुजा का स्क्वायर। यदि Samdibahu samkon tribhuj ka karn दिया हो, अब की बार कौन दिया हुआ रहेगा, कर्ण, तो फॉर्मूला होगा कर्ण के स्क्वायर बटा में फोर, कर्ण के स्क्वायर बटा फोर। यदि Samdibahu samkon tribhuj ka karn दिया हुआ रहेगा तो कर्ण के स्क्वायर बटा फोर। नेक्स्ट पॉइंट है कि यदि Samdibahu samkon tribhuj का बराबर भुजा की लंबाई दिया हुआ रहे, यानी कि मान लीजिए कि ये बराबर भुजा ये दोनों है और इसका लंबाई ए दिया हुआ है, यानी भुजा एक दिया हुआ है, ठीक है, दोनों ए है, तो कर्ण बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ से जो कर्ण का फॉर्मूला होगा, यानी कि कर्ण बराबर रूट दो गुने ए, ठीक है, रूट दो गुने ए। और यहाँ से हम यदि निकालना चाहें कि ए क्या होगा, देखिए ए यहाँ पे क्या है, तो ए, ए को हम लंब भी बोल सकते हैं, आधार भी बोल सकते हैं। अगला यानी भुजा बराबर क्या होगा, बराबर भुजा, तो भुजा का फॉर्मूला बन जाएगा कर्ण बाई रूट टू। भुजा को आप लंब भी लिख सकते हैं, यानी कि लंब बराबर क्या होगा, तो लंब बराबर वही होगा कर्ण बाई रूट टू। इसको आप आधार भी लिख सकते हैं, आप ये बोल सकते हैं कि आधार बराबर क्या होगा, तो आधार बराबर वही कर्ण बाई रूट टू। तो देखिए Samdibahu samkon tribhuj का परिमाप बराबर क्या हो जाएगा, तो देखिए किसी भी त्रिभुज का परिमाप होता है तीनों भुजाओं का योग, यानी इसको हम लिख सकते हैं कि टू ए और टू ए प्लस क्या एच, क्योंकि दो गुने भुजा की लंबाई प्लस एच। इसको आप ये भी लिख सकते हैं कि A B plus B C plus A C, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। प्रश्न है कि किसी Samdibahu samkon tribhuj ka karn 10 सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी Samdibahu samkon tribhuj का जो कर्ण है जो दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो चलिए इसको हम लोग हल करते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि कर्ण है जो 10 सेंटीमीटर, यानी कि लिखेंगे कि कर्ण बराबर 10 सेंटीमीटर। अब Samdibahu samkon tribhuj का Samdibahu samkon tribhuj का क्षेत्रफल बराबर होता है कर्ण के स्क्वायर बटा फोर, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे कर्ण कितना है तो 10, यानी 10 के स्क्वायर और बटा में 4। पता है कि 10 का स्क्वायर होता है 100, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं कि 100 बटा चार। यहाँ से हम 100 को काटेंगे तो ये कट जाएगा 4 से 25 बार में, यानी कि 25 सेंटीमीटर स्क्वायर इस Samdibahu samkon tribhuj का क्षेत्रफल निकल गया। नेक्स्ट प्रश्न है कि उस Samdibahu samkon tribhuj का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसकी बराबर भुजाओं में से एक भुजा 20 सेंटीमीटर है, यानी कि ब-, दो बराबर भुजा होता है उसमें से एक भुजा कितना दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर। तो हम लोगों ने पढ़ा है कि Samdibahu samkon tribhuj का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा दो गुने बराबर भुजा का स्क्वायर। तो हम लोग उसको लिखेंगे उसके बाद सोल्व करते हैं। तो Samdibahu samkon tribhuj का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा दो गुने बराबर भुजा के स्क्वायर, बराबर भुजा, ये जो बराबर भुजा है इसका क्या कर देंगे स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो एक बटा दो गुने इस त्रिभुज का बराबर भुजा कितना दिया हुआ है, तो इस त्रिभुज का जो बराबर भुजा है वो 20 सेंटीमीटर, तो यानी एक बटा दो गुने बीस का स्क्वायर। तो यानी कि हो गया एक बटा दो गुने बीस गुने बीस, दो से बीस दस बार में, बीस में दस से गुना करेंगे तो दो सौ। यहाँ पे हम लोगों ने क्षेत्रफल निकाला है और जो कि सेंटीमीटर में दिया था यानी सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका ही आ गया आंसर। तो यहाँ पे एक प्रश्न दिया है, इस प्रश्न को आपको सोल्व करना है। प्रश्न है कि उस Samdibahu samkon tribhuj ka kshetrafal ज्ञात करें जिसके कर्ण की लंबाई आठ मीटर है। यानी कि एक Samdibahu samkon tribhuj ka kshetrafal ज्ञात करना है जिसका कर्ण की लंबाई आठ सेंटीमीटर आठ मीटर है, ठीक है। तो दोस्त अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.